नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त रोहिताश यादव। आज एक नया फंड शुरू हुआ और वो फंड शुरू हुआ crypto.com का। मैंने आपको सुबह भी एक जो वीडियो दिया अपना डेढ़ बजे Crazy crypto मिंटू पर, वहाँ पर भी आपको मैंने यही चीज़ बताई कि यहाँ कुछ ना कुछ देखिए फंड शुरू हो रहा है अब crypto.com को लेकर, और crypto.com का अब कहीं ना कहीं हिसाब बिगड़ता जा रहा है। इसलिए आप देखिए यहाँ मैंने उनका जो उनके सीईओ हैं उनका पेज खुला हुआ है crypto.com देख रहे हैं आप, यानी क्रिस, उन्होंने तेईस मिनट पहले दिया है, the Ethereum transfer that generate so much FUD and speculation on Twitter today were made over three week ago on October twenty first to crypto.com white list corporate account at gate dot I O. अब ये कह रहे हैं कि हमने ये जो ट्रांजैक्शन किया था ये इक्कीस अक्टूबर को किया था और वो भी गेट डॉट आई ओ को। तो लेकिन एक चीज़ नहीं समझ में आ रही कि कहीं ना कहीं इनका कोई गेम चल रहा है। ये आपने सुबह एक ट्वीट डाला कि हमसे वो गलती से वॉलेट में किसी के में चला गया है, अब आप उस चीज़ को क्लियरेंस दे रहे हैं कि हमने गेट डॉट आई ओ को दिया, तो ये सब क्या चल रहा है भाई? अगर आपको गेट डॉट आई ओ को दिया है तो आप एक, जब आपने इक्कीस अक्टूबर को जब ये ट्रांजैक्शन किया था, एक ट्वीट आपको तभी डालना चाहिए था कि भाई हमने इतना फंड जो है गेट डॉट आई ओ को दिया है, उधार दिया या आपने उधार लिया था उसको वापस किया, जैस जो भी था, आप उस टाइम एक ट्वीट डाल देते तो ये कोई दिक्कत नहीं होती। अब कहीं ना कहीं प्रूफ ऑफ जो अपना रिजर्व है वो सब के सब दे रहे हैं, तो हो सकता है कि आप सिर्फ यही चल रहे हो कि हम तुम्हें दे देते हैं, तुम दिखा दो, फिर तुम हमें वापस कर देना, फिर हम दिखा देंगे, तो ये सब चल रहा है। तो कहीं ना कहीं देखिए ये सब जो एक्सचेंज है ना, बहुत ही मक्कारी कर रहे हैं भाई साहब। देखो सीधी सी बात है, cryptocurrency में फ़िलहाल जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम है ना वो ये एक्सचेंज है, और कोई प्रॉब्लम अभी ज़्यादा नहीं है, ये केवल और केवल एक्सचेंज। इन्होंने इतना गंद मचा रखा है, जितना cryptocurrency खराब नहीं है उससे ज़्यादा गंदे हैं ये crypto एक्सचेंज। इन्होंने अपने फ़ायदे के लिए हम छोटे इन्वेस्टर को कहते हैं ना मोहरा बना रखा है। केवल हवा हवाई ट्वीट्स और वो कर करके हमें एक सपने दिखाए जाते हैं और ऊपर ले जाके छोड़ दिया जाता है कि जहां मर्जी है मरो, ये हाल है। धीरे धीरे वो कहते हैं सब की एक तरह से अच्छी बात है, क्लीन हो रहा है, छटनी हो रही है, जितना गंद है crypto में निकल जाएगा ज़्यादा अच्छा है। और मैं तो अब ये चाहता हूँ कि रेगुलेशंस इतने सख्त आने चाहिए, और वो भी खासकर crypto एक्सचेंज के ऊपर। देखिए इन्वेस्टर की तो केवाईसी होती है, वो तो ज़्यादा कुछ कर ही नहीं सकता गड़बड़, जो गड़बड़ होगा वो एक्सचेंज करेगा। तो एक्सचेंज की मैं कहता हूं सरकार केवाईसी करे, और वो भी बहुत ही सख्त तरीके से, क्योंकि आए दिन का ड्रामा हो गया यार, आप पैसे अपने फंड हमारा और मौज ले रहे हैं ये, जिनका कुछ भी नहीं है, इनका तो कुछ भी नहीं है, सब हमारे फंड से ये जो है मौज ले रहे हैं और हम कुछ नहीं कर सकते। अब देखिए crypto.com का नेटिव Token CRO है, चलिए उसको देखते हैं उसमें क्या चल रहा है। ये देख लीजिए आपका ये था इसका 80, यानी कि 13 तारीख को ही सुबह का टाइम था और ये 80 की सीरीज में था, यानी 0.080 की सीरीज में चल रहा था डॉलर में। और जैसे ही ये न्यूज़ आई है जो मैंने आपको सुबह दी थी कि 400 इथेरियम वाली, चार, सॉरी, 400 मिलियन डॉलर के जो इथेरियम इधर से उधर हो गए, कहीं खो गए या गलत वॉलेट में चले गए, उसके बाद प्राइस गिरा और उसके बाद गिरता ही जा रहा है। और अभी देखिए zero point zero double six dollar की सीरीज में प्राइस चल रहा है, लगभग बीस परसेंट, लगभग बीस परसेंट नीचे आ गया है प्राइस। तो क्या है ये? ये कहीं ना कहीं crypto को बदनाम करने की साजिश चल रही है crypto एक्सचेंजों के द्वारा। और ऊपर से सीधे बाइनेंस और कोई ना कोई ट्वीट कर देता है, बस ये मान लीजिए कि अच्छी खासी बैंड बज जाती है। क्योंकि सीजे बाइनेंस को फिलहाल देखिए ट्वीट करना बंद करना पड़ेगा, वरना crypto market में बहुत ज़्यादा भूचाल आएगा। तो खैर जो भी है, मैं तो आपसे एक चीज़ कहना चाहूँगा, CRO में जिसकी भी फंडिंग है भाई, अभी थोड़ा बहुत आप 50% विड्रॉ कर लें तो ज़्यादा अच्छा है, कहीं ऐसा ना हो कि एफटीएक्स का ftt खत्म हो गया, उसी तरीके से crypto.com का CRO भी कहीं खत्म ना हो जाए। मैं तो यही कहूँगा 50% निकाल लीजिए, 50% का एक तरह से जुआ खेल लीजिए, यही कह सकते हैं। बाकी देखिए फंड आपका है, जैसा आपको ठीक लगे वैसा कीजिए। मैं आपको एक राय दे सकता था, तो मैं तो यही कहूँगा या तो इसको आप ट्रस्ट वॉलेट में या कहीं वॉलेट में ट्रांसफर कर लीजिए, नहीं तो 50% विड्रॉ कर लीजिए, चाहे नुकसान में ही हो, और 50% का जुआ खेल लीजिए, अगर बच गया तो बहुत अच्छा, और नहीं तो जयराम जी की काम खत्म। तो खैर ये डिसीजन आपका होगा, मैं आपको केवल एक राय दे सकता था, अगर आपको माननी है मानिए, नहीं माननी कोई बात नहीं, पैसा आपका है, नफा नुकसान भी आपको देखना पड़ेगा। तो ये थी एक लेटेस्ट अपडेट। चलिए शाम को फिर मिलते हैं 7:30 बजे पूरी डिटेल के साथ। नमस्कार।